तो आज हिंदू की स्थिति एक अनाथ बच्चे की तरह है। बीजेपी को ये क्या खुजली उठती है कि इसको इतना पॉलिटिकल करेक्ट होना पड़ता है। वो आतंकवादी के साथ डट के खड़े रहते हैं कि आप अपनी प्रवक्ता के साथ में नहीं खड़े हो पाए, आपने अपनी प्रवक्ता को निष्कासित कर दिया। आप हिंदुओं की पीठ में छुरा घोंपने वाले दूसरे गांधी के रूप में अगर याद किए जाओगे तो यकीन मानो आपके चाहने वालों को बहुत दुख होगा। NupurSharma की वो क्लिपिंग जिसको कि वायरल किया गया, NupurSharma ने बाकायदा ये बोला अपने, आप मेरे आराध्य भगवान शिव को बार बार फव्वारा कह रहे हो, अगरचे मैं भी आपके नबी के बारे में कुछ बोल दूं, अगरचे मैं ये कह दूं तुम्हारे उड़ते हुए घोड़ों के बारे में, नबी के बारे में, तो क्या तुम्हें सुनने में अच्छा लगेगा? नुपुर ने कहा नहीं किसी को। NupurSharma ने यह बोला कि जैसे तुम हमारे देवी देवता का अपमान कर रहे हो, अगर मैं वैसा बोलूं तो सुन नहीं पाओ। ये नुपुर ने बात कही थी। तो क्या सख्त एक्शन वो नहीं होता जो एक लड़की को, एक नारी को, एक स्त्री को जान से मारने की धमकी मिल रही थी, बलात्कार की धमकी मिल रही थी, एसिड से तेजाब डालने की धमकी मिल रही थी, सर काटने की धमकी मिल रही थी, गोली मारने की धमकी मिल रही थी, 1 करोड़ का इनाम उसके ऊपर रखा गया था। क्या उन लोगों को पकड़ पकड़ के गिरफ्तार करना सख्त एक्शन होता, या आपने NupurSharma को पार्टी से निकाल दिया, ये सख्त एक्शन है? मैं तो इस फैसले को ही नहीं हजम कर पा रहा हूं अभी तक। कहां जा रही है ये पार्टी, कहां जा रहे हैं मोदी जी, कहां जा रहे हैं अमित शाह, कहां जा रहे हैं जेपी नड्डा जी, कहां जा रही है भाजपा? तो आज हिंदू की स्थिति एक अनाथ बच्चे की तरह है कि आप ये देखिए, अगर हम पॉलिटिकल करेक्ट होने की बात करें तो बीजेपी को ये क्या खुजली उठती है कि इसको इतना पॉलिटिकल करेक्ट होना पड़ता है, इतना सबके विश्वास जीतने की जो एक बीमारी बीजेपी में पनप चुकी है। owaisi हो या उनका कोई भी नेता हो किसी भी पार्टी से, मजे की बात देखिए, अगर यासीन मलिक को सजा की बात होगी जिससे लेना एक ना देना दो, वैसे सीधे सीधे तौर पे, हालांकि जिहादियों का तो आप तो सब कुछ ही लेना देना है क्योंकि वो तो उम्मत के नाम पे एक है, वो लोग तो अपनी उम्मत के नाम पे एक हो जाते हैं। लेकिन आप ये देखो दीपक भाई, यासीन मलिक की बात होगी तो आप किसी भी पार्टी के नेता को देख लीजिए, उसका बयान एक होगा। टीवी की डिबेट में एंकर पूछते रहेंगे, क्या आप यासीन मलिक को आतंकवादी मानते हो? owaisi जी, मवेशी जी, फलाना जी, ढिमकाना जी, मौलाना जी, रशीदी जी, फशीदी जी, फसादी जी, जिहादी जी, क्या आप यासीन मलिक को आतंकवादी मानते हो? देखिए देखिए, आप सिर्फ यासीन मलिक की बात मत कीजिए मोहतरमा, अगर आप यासीन मलिक की बात करेंगे तो बजरंग दल का भी आएगा, आरएसएस भी आएगा, ये भी आएगा। वो सीधा सीधा एक जवाब कभी नहीं देंगे कि हाँ यासीन मलिक आतंकवादी है, उसको सजाए मौत मिलनी चाहिए, वो कभी नहीं बोलेंगे। वो आतंकवादी के साथ डट के खड़े रहते हैं। और हमारे यहाँ पे इतना अपोलोजेटिक, इतना अपोलोजेटिक, इतना अपोलोजेटिक कि आप अपनी प्रवक्ता के साथ में नहीं खड़े हो पाए, आपने अपनी प्रवक्ता को निष्कासित कर दिया कि मोदी जी आत्मचिंतन करना होगा। मेरा व्यक्तिगत यह मानना है shubham mangla का कि आप जब भी राजनीतिक जीवन से संन्यास ले, जब भी आपकी राजनीतिक विदाई हो, एक सम्मानजनक तरीके से होनी चाहिए, क्योंकि भारत देश में सदियों बाद में एक ऐसा राजनेता हमें मिला, लेकिन अगर आपकी सम्मानजनक विदाई नहीं हुई, आप हिंदुओं की पीठ में छुरा घोंपने वाले दूसरे गांधी के रूप में अगर याद किए जाओगे तो यकीन मानो आपके चाहने वालों को बहुत दुख होगा और आपके चाहने वालों में एक नाम shubham mangla का भी होगा, एक नाम दीपक सिंह हिंदू का भी होगा।